नमस्कार, nagpur हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं nagpur की विविध हलचल पर।
संकष्टी चतुर्थी के अवसर पर राज्य के पशु संवर्धन, दुग्ध विकास, युवक कल्याण तथा क्रीड़ा मंत्री सुनील केदार आदासा स्थित गणेश मंदिर पहुंचे। इस मौके पर मंत्री केदार ने देश तथा राज्य के अन्नदाता किसान मजदूर सुखी रहे यह आशीर्वाद विघ्नेश्वर से मांगा। इस अवसर पर पूर्व जिला परिषद उपाध्यक्ष मनोहर कुंभारे, कलमेश्वर पंचायत समिति के सभापति श्रावण भिंगारे, बाबाराव पाटिल, बाबाराव कोड़े, आशीष देशमुख, मंगेश गोतमारे तथा प्रमुख पदाधिकारीगण उपस्थित थे। शहर में टीकाकरण अभियान में तेजी लाने के लिए nagpur महानगर पालिका अधिक टीकाकरण केंद्र स्थापित कर रही है। मनपा ने 60 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों एवं फ्रंटलाइन वर्कर्स को बूस्टर डोज दिलाने के लिए एक सौ उनचास केंद्र स्थापित किए हैं। इनमें से 119 केंद्रों में कोविशील्ड टीका दिया जाएगा, जबकि शेष 30 में कोवैक्सीन टीका दिया जाएगा। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी एवं स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के निर्देशानुसार यह कदम उठाया गया है। nagpur जिला परिषद की महिला एवं बाल विकास समिति में दो पुरुष सदस्यों को मनोनीत किया गया है। इस समिति में पुरुष सदस्यों का चुना जाना nagpur जिला परिषद के इतिहास में पहली बार हुआ है। दरअसल जिला परिषद में कांग्रेस सदस्यों, नेताओं और पदाधिकारियों की पहल से यह संभव हुआ है। महिला एवं बाल विकास समिति में कांग्रेस पार्टी के दिनेश ढोले और संजय जगताप को मनोनीत किया गया है। महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के प्रदेश महासचिव हेमंत गडकरी और शहर अध्यक्ष विशाल बैज ने मंगलवार को शहर में आयोजित एक पत्रकार वार्ता में चेतावनी दी है कि सभी व्यापारिक प्रतिष्ठान व दुकानों पर 26 फरवरी तक मराठी भाषा में बोर्ड लगाए। उन्होंने बताया कि 27 फरवरी को महान कवि कुसुमाग्रज के जन्म दिवस के अवसर पर दुकानों पर मराठी भाषा में बोर्ड लगाने हेतु निवेदन दिया गया था। पूर्व विभाग की 317 दुकानें, दक्षिण विभाग और मध्य में 220 दुकानों को इस निवेदन के माध्यम से सूचना दी गई थी कि maharashtra में मराठी भाषा में बोर्ड होना आवश्यक है। इसके बावजूद व्यापारियों की ओर से मराठी भाषा को दुय्यम स्थान दिया जा रहा है, किंतु 27 फरवरी के बाद महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना ऐसा कदापि सहन नहीं करेगी। हेमंत गडकरी ने बताया कि सरकार के मुंबई दुकान व संस्था अधिनियम 1948 की धारा 20 अ तथा maharashtra दुकान व आस्थापना अधिनियम में सुधार कर दुकानों व प्रतिष्ठानों के बोर्ड मराठी भाषा में होने के साथ ही अन्य भाषा से बड़े फॉन्ट में नाम हो, इसके लिए मंजूरी दी है। इसके अलावा मनसे ने अपने आंदोलन के माध्यम से भी बोर्ड मराठी भाषा में रखने की सूचना दी है। यदि व्यापारियों ने ऐसा नहीं किया तो मनसे कार्यकर्ता तीव्र आंदोलन करेंगे।
एमडी तस्करी करने वाले युवकों को पिस्तौल और कारतूस के साथ पकड़ा है। आरोपियों में 27 वर्षीय मोहम्मद यकीम उर्फ मुन्ना अब्दुल अजीज तथा 32 वर्षीय शेख नईम शेख शाबिर नया नकाशा का समावेश है। पांचपावली पुलिस को यकीब के एमडी की तस्करी में लिप्त होने का पता चला। इसके आधार पर पुलिस टीम यकीब की निगरानी कर रही थी। टीम के सदस्यों ने सोमवार की शाम यकीब को बाइक पर जाते हुए पकड़ा। उसकी तलाशी लेने पर 10 ग्राम एमडी, पिस्तौल और पांच कारतूस मिले। वह अपने मामा के बेटे शेख नईम के घर रहता था। पुलिस ने नईम के घर पर दबिश दी। वहां नईम से भी तीन हथियार बरामद हुए। पूछताछ करने पर यकीम ने अपराधी मोहम्मद सद्दाम से एमडी खरीदने की बात कबूली। सद्दाम ने आठ माह पहले पांचपावली के लश्करी बाग में एमडी तस्करी के विवाद में गोल्डी शंभरकर की हत्या कर दी थी। इसके बाद से वह फरार है। गोल्डी की हत्या के कुछ दिन बाद पुलिस ने मादक पदार्थ तस्करों के खिलाफ कार्रवाई सख्त कर दी थी। उसके शांत होते ही सद्दाम फिर सक्रिय हो गया। राज्य में कई वर्षों में पहली बार nagpur में एरो मॉडलिंग शो का आयोजन किया गया है। वे मुंबई के मंत्रालय में आयोजित एरो मॉडलिंग शो में एक बैठक में बोल रहे थे। बैठक में खेल आयुक्त प्रकाश बकोरिया ने वर्चुअल माध्यम से भाग लिया। केदार ने कहा कि आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत nagpur शहर के बड़े मैदान में हजारों छात्रों की मौजूदगी में बड़े आकार के मानव रहित विमान उड़ाए जाएंगे। इस शो को देखने के लिए राज्य के विभिन्न हिस्सों से छात्र आएंगे। उन्होंने अधिक से अधिक विद्यार्थियों से इस शो का लाभ उठाने की अपील की। इस शो को खेल विभाग, एनसीसी और सेना द्वारा सह प्रायोजित किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि छात्र एरो मॉडलिंग से परिचित होंगे और इसके प्रति आकर्षित होंगे। जिले में कोरोना की लहर अंतिम सांस लेने के दौर में अब एक्टिव केसेस की संख्या भी सिमट कर एक हज़ार के आसपास पहुंच गई है। मंगलवार को जिले में कोरोना के एक मरीज की मौत हुई है, जबकि एक सौ बासठ कोरोना मरीजों को अस्पताल से छुट्टी मिली है। इसके साथ ही एक दिन में सात हज़ार चार सौ अठहत्तर सैंपलों की जांच में अंठावन लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। अब शहर में एक हज़ार आठ एक्टिव केसेस ही शेष है। एक दिन में मिले अंठावन नए पॉजिटिव मरीजों में nagpur शहर के पैंतीस पॉजिटिव का समावेश है, जबकि nagpur ग्रामीण के तेरह तथा जिले से बाहर के दस पॉजिटिव इसमें शामिल है। भले ही शहर में कोरोना के नए मरीज मिल रहे हैं, किंतु मरीजों की रिकवरी की रफ्तार भी जिले में संतोषजनक है। पिछले चौबीस घंटे में nagpur जिले में एक सौ बासठ मरीजों को अस्पताल से छुट्टी मिली है, जिनमें nagpur शहर के एक सौ सात मरीज, nagpur ग्रामीण के पचपन मरीजों का समावेश है। जिले में मौजूद एक हज़ार एक्टिव केसेस में nagpur शहर के छह सौ इकसठ केसेस व nagpur ग्रामीण के तीन सौ बावन केसेस का समावेश है। भारतीय कौमी एकता कमेटी पश्चिम nagpur ने साइबर क्राइम विषय में पीएचडी की उपाधि मिलने पर डॉक्टर रिजवान अहमद का सत्कार किया। पश्चिम nagpur के विधायक एवं nagpur शहर जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष विकास ठाकरे के हाथों पार्षद नीतीश ग्वालबंशी की प्रमुख उपस्थिति और सिविल इंजीनियर तथा सामाजिक कार्यकर्ता सैयद गौसुद्दीन की अध्यक्षता में आयोजित कार्यक्रम में डॉक्टर रिजवान अहमद का सत्कार किया गया। इस अवसर पर विशेष अतिथि के रूप में Javed Anwar, Usman Khan, Rashid Khan, Ramlakhan Yadav, retired deputy superintendent of police Hriday Narayan Yadav, थानेदार खापरखेड़ा पुलिस स्टेशन ईश्वर बर्डे, दीपक तभाने आदि उपस्थित थे। डॉक्टर रिजवान अहमद ने साइबर सुरक्षा, कानून और क्राइम आदि विषय पर लोगों को जानकारी दी। आने वाले युग में मोबाइल क्रांति के साथ कनेक्ट होकर भविष्य को उज्जवल करने के लिए संदेश दिया। विधायक विकास ठाकरे ने युवाओं को साइबर दुनिया में करियर बनाकर इस माध्यम से अपने जीवन में सफल बनने का आह्वान किया। महावितरण के nagpur परिक्षेत्र के प्रादेशिक संचालक सुहास रंगारी एवं nagpur परिमंडल के मुख्य अभियंता दिलीप दोड़के की प्रमुख उपस्थिति में चलाई गई वसूली मुहिम के दौरान nagpur शहर के 22 ग्राहकों ने तत्काल ही चार लाख तिरानवे हजार रुपए के बिजली बिल का भुगतान किया। महावितरण ने हर जगह बकाया बिल वसूलने का अभियान शुरू कर दिया है। प्रादेशिक संचालक सुहास रंगारी और मुख्य अभियंता दिलीप दोड़के ने 22 फरवरी को nagpur मंडल अंतर्गत सूबेदार लेआउट और मानेवाड़ा उपमंडलों में विभिन्न स्थानों का दौरा किया और बकाया वसूली अभियान का निरीक्षण किया। प्रादेशिक संचालक सुहास रंगारी ने ग्राहकों से बातचीत की। उनकी मौजूदगी में 22 ग्राहकों ने चार लाख तिरानवे हजार रुपए के बिजली बिल का भुगतान किया। इस समय महावितरण जहां आपको निर्बाध सेवा प्रदान कर रहा है, ऐसे में आप भी महावितरण को नियमित बिजली बिल का भुगतान कर सहयोग करें, ऐसी अपील उन्होंने ग्राहकों से की। उन्होंने महावितरण के कर्मचारियों को प्रोत्साहित करते हुए प्रभावी वसूली अभियान चलाने की भी अपील की। अभियान के दौरान करीब दो लाख इक्यावन हजार रुपए के बिजली बिल के बकायेदार 11 ग्राहकों की बिजली आपूर्ति काट दी गई। nagpur महानगर पालिका की ओर से मंगलवार को दो प्रतिष्ठानों पर कार्रवाई की गई और दस हजार रुपए का सामान वसूल किया गया। मंगलवार को धरमपेठ जोन उपद्रव खोजी दल द्वारा प्रतिबंधित प्लास्टिक बैग के संदर्भ में कार्रवाई की गई। टीम ने धरमपेठ वीआईपी रोड रामदासपेठ में यम्मी पिज्जा रेस्टोरेंट के खिलाफ प्लास्टिक बैग का इस्तेमाल करने पर कार्रवाई करते हुए पाँच हजार रुपये का जुर्माना वसूल किया गया। इसी तरह सतरंजीपुरा जोन के अंतर्गत कोलबा स्वामी नगर में ललित सावतकर के खिलाफ कोविड नियमों का उल्लंघन करने पर कार्रवाई की गई और पाँच हजार रुपये का जुर्माना वसूल किया गया। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के मार्गदर्शन में और एनडीएस प्रमुख वीरसेन तांबे के नेतृत्व में यह कार्रवाई की गई।
तो nagpur हलचल में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।